चलिए तो pharmacologypractical के एक और practical में आप सबका स्वागत है। हम लोग हैं एक्सपेरिमेंटल pharmacology में और आज हम देखने वाले हैं analgesic activity के एक्सपेरिमेंटल pharmacologypractical के बारे में। अगर आपने हमारे और pharmacology practicals नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाए और उसमें हमने practical pharmacology नाम का एक प्लेलिस्ट बनाया हुआ है, जिसके अंदर सभी pharmacologypractical के बारे में आपको जानकारी मिल जाएगी, जिसमें कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ साथ जो भी कॉमन वाइवा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उसके बारे में जानकारी दी गई है। चलिए ये practical के बारे में डिस्कशंस करते हैं। तो सबसे क्या होता है अल्जेशिया, पहले क्या होता है पेन। पेन के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। तो जैसे हमें पता है कि पेन एक अनप्लीजेंट सेंसेशन है, किसी को भी नहीं अच्छा लगता कि पेन होता है। तो एक अनप्लीजेंट सेंसेशन होता है जो एक्सटर्नल या फिर इंटरनल स्टिमुलाई के थ्रू क्रिएट होता है। लेकिन मान लीजिए कि बॉडी में पेन ना हो तो क्या होता है? अगर पेन ना हो तो दिक्कत हो जाती है क्योंकि हमें अंडरलाइंग पैथोलॉजी के बारे में पता नहीं चलेगा। तो पेन माना कि एक अनप्लेजेंट सेंसेशन है, लेकिन उसके थ्रू एटलीस्ट हमें पता चलता है कि हमारे बॉडी में कुछ पैथोलॉजिकल चेंजेस हैं, कुछ स्ट्रक्चरल या फंक्शनल इंटेग्रिटी लॉस हुई है और जिसके ऊपर हम लोग फिर से काम कर सकते हैं। तो पेन एक वार्निंग सिग्नल की तरह भी काम करता है जिससे अंडरलाइंग पैथोलॉजी के बारे में जाना जा सके। एनाल्जेसिया क्या होता है? जो भी ड्रग्स होती है या फिर जो कोई भी मेडिकेशंस होती हैं जो पेन सेंसेशंस को कम करती है, वो मेडिकेशंस को बोलते हैं हम लोग एनाल्जेसिक मेडिकेशंस। तो ऐसी मेडिसिन जिससे पेन सेंसेशंस कम होता है, जिसे एनाल्जेसिया कहा जाता है, जिसमें वो कॉन्शियसनेस लॉस नहीं करती है। अभी हमारे पास ऑलरेडी हमने pharmacology में पढ़ा है कि हमारे पास काफ़ी सारी ग्रुप ऑफ मेडिकेशंस हैं वो पेन कम करने के लिए यूज़ की जाती है। हमारे पास एनसेड्स नामक मेडिकेशंस भी है जिसे non steroidal anti inflammatory drugs भी कहा जाता है। हमारे पास ओपियोइड्स मेडिकेशंस भी है, हमारे पास स्टेरॉइड ग्रुप की मेडिकेशंस भी है, हमारे पास जनरल एनेस्थेटिक ग्रुप की मेडिकेशंस हैं। तो काफ़ी सारी मेडिकेशंस हैं जिसके थ्रू हम लोग पेन कम कर सकते हैं, लेकिन वो मेडिकेशंस किस प्रकार के पेन में दी जानी चाहिए वो भी एक इंपॉर्टेंट रैशनैलिटी की चीज़ है। जैसे मान लीजिए कि हमें माइल्ड पेन है तो उसमें हम लोग एनसेड्स ग्रुप के मेडिकेशंस का यूज़ करेंगे, जैसे पैरासीटामोल, डाइक्लोफेनाक, एस्पिरिन, आइबुप्रोफेन। अगर मॉडरेट पेन है तो कुछ ओपियोइड मेडिकेशंस का भी यूज़ किया जाता है, जैसे पेंटाजोसिन और डेक्स्ट्रोप्रोपॉक्सीफेन। और अगर सीवियर पेन है तो उसमें मॉर्फिन, पैथिडिन ये भी, अ, बहुत इफेक्टिव ओपियोइड मेडिकेशंस का यूज़ किया जाता है। So depending upon the pain of intensity of pain हमें उस प्रकार के ग्रुप ऑफ मेडिकेशंस को यूज़ करना होता है।
अभी आ, कोई भी ड्रग का एनाल्जेसिक एक्टिविटी हम लोग कैसे चेक करें? क्वेश्चन ये है कि कोई भी ड्रग का एनाल्जेसिक एक्टिविटी हम लोग कैसे चेक करें? तो वो चेक करने के लिए स्पेसिफिकली एनिमल्स के अंदर हमें पेन इंड्यूस करना पड़ेगा। पहले तो हमें पेन जनरेट करना पड़ेगा और पेन जनरेट करने के बाद ही हम लोग किसी भी ड्रग का पेन किलिंग एफिकेसी चेक कर सकेंगे। तो पहला क्वेश्चन ये है कि किस प्रकार से हम लोग पेन जनरेट करें, स्पेशली एनिमल में हम लोग हमें पेन जनरेट करना पड़ेगा। तो ये पहला क्वेश्चन है और उसके बाद पेन किलिंग मेडिकेशंस का इफेक्ट हम लोग चेक कर पाएंगे। तो किस प्रकार से पेन जनरेट होता है वो उसके मेथड्स होते हैं। तो these are methods of inducing pain. So experimental animal में किस प्रकार से पेन इंड्यूस किया जाता है वो हमें पहले चेक करना पड़ेगा। जो भी एक्सपेरिमेंटेशन होता है उसमें ड्रग्स के इफेक्ट चेक करने के लिए एस आई जीज होते हैं। मान लीजिए कि आपको एंटी डायबिटिक एक्टिविटी ड्रग्स के अंदर देखनी है तो पहले आपको एनिमल के अंदर डायबिटीज़ क्रिएट करना पड़ेगा, उसके बाद आप एंटी डायबिटिक एक्टिविटी चेक कर पाएंगे। ठीक है, सो एंटी इन्फ्लामेटरी एक्टिविटी देखनी है तो एनिमल के अंदर इन्फ्लामेशन इंड्यूस करना पड़ेगा, उसके बाद आप लोग एंटी इन्फ्लामेटरी एक्टिविटी चेक कर सकते हैं। तो सेम गोस फॉर पेन, आपको पेन इंड्यूस करना पड़ेगा। किस प्रकार से हम लोग पेन इंड्यूस कर सकते हैं उसके अलग अलग मेथड है। पहला मेथड है थर्मल मेथड। थर्मल मीन्स की टेम्परेचर से, टेम्परेचर के थ्रू हमें पेन इंड्यूस कर सकते हैं। तो पहली जो मेथड है जिसे कहते हैं रेडिएंट हीट मेथड। तो रेडिएंट हीट में क्या होता है, ये एक ऐसा बॉक्स होता है जिसे एनाल्जेसियोमीटर भी कहते हैं। इसके अंदर बल्ब होता है, जैसे 1000 वॉट का एक लैंप होता है, वो लैंप का जो प्रकाश है वो ऐसे इस जगह से के थ्रू, ये स्लिट के थ्रू बाहर निकलता है। तो वहाँ पे काफ़ी सारा टेम्परेचर बढ़ जाता है और वहाँ पे एनिमल का टेल रखा जाता है और जब भी वो टेम्परेचर के थ्रू एनिमल को पेन महसूस होगा वो टेल को हटा लेगा, सडनली टेल ट्विच करेगा। तो उससे हम लोग एंड पॉइंट की तरह लेंगे, that means कि वो पॉइंट के ऊपर एनिमल को पेन सेंसेशन हुआ है और वो टाइम को हम लोग रिकॉर्ड कर लेंगे। सो टाइम को रिकॉर्ड कर लेंगे और इस प्रकार से हम लोग एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। तो ये जो प्रकार का पेन इंड्यूस हुआ वो थर्मली हमने इंड्यूस किया है, एक लैंप के थ्रू, हीट के थ्रू हमने इंड्यूस किया है, जिसे हम लोग रेडिएंट हीट मेथड भी बोलते हैं। दूसरा होता है कंडक्टेड हीट मेथड। ये बहुत कॉमन है और इसका इंस्ट्रूमेंट जो इसे हॉट प्लेट भी बोलते हैं वो काफ़ी सारी मेडिकल कॉलेज में आपको देखने को मिल जाएगा। क्या होता है हॉट प्लेट एनाल्जेसियोमीटर? इसमें भी एक प्रकार का एनाल्जेसियोमीटर ऐसा रहता है जिसमें यहाँ पे जो है एक हॉट प्लेट रहती है। ये जो रेड कलर का एरिया है वो गर्म रहता है, इसलिए उसको हॉट प्लेट बोलते हैं। वहाँ पे एनिमल को प्लेस किया जाता है, एक बीकर होता है और उसके ऊपर लीड होती है।
साथ में एक बॉक्स होता है जिसमें टाइमर और यहाँ पे टेम्परेचर को रेगुलेट करने के लिए रेगुलेटर भी दिया जाता है। सो, जैसे ही हम लोग प्लग इन करते हैं टेम्परेचर ये प्लेट का बढ़ता है उसके अंदर हम लोग एनिमल को प्लेस करते हैं। और जब भी एनिमल को जो हीट सेंसेशंस उसको फील होते हैं तब वो क्या करता है कि जंप करने लगता है या फिर अपने पॉ जो है उसको लिक करने लगता है या फिर हाइंड लिम्ब को किक करने लगता है। तो जब भी ये करने लगे हमको रिकॉर्ड करना है क्योंकि ये है अपना एंड पॉइंट। तो ये पॉइंट को हमें रिकॉर्ड करना है, वो टाइम को रिकॉर्ड करना है और जिससे हमें पता चल जाएगा कि ये पर्टिकुलर पॉइंट के ऊपर इस टाइम के बाद एनिमल को पेन फील हुआ है। इसमें हम लोग माइस या रेट का यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे हॉट प्लेट का टेम्परेचर 55 डिग्री से 70 डिग्री यहाँ पे होता है। तो ये जो मेथड है जिसे हॉट प्लेट एनाल्जेसियोमीटर भी कहते हैं। एक और मेथड है तो जिसमें टेम्परेचर के थ्रू ही पेन इंड्यूस किया जाता है, जिसका नाम है टेल फ्लिक मेथड। ये भी एक एनाल्जेसियोमीटर है, यहाँ पे भी प्लग इन करना होता है, एक टेम्परेचर रेगुलेटर होता है और यहाँ पे करंट का भी फैसिलिटी होता है, बट मेन जो है वो टेम्परेचर के थ्रू ही होता है। लेकिन जो मेन चीज़ है यहाँ पे एक वायर होता है जिसे निक्रोम वायर भी बोलते हैं, वो वायर के ऊपर एनिमल का टेल प्लेस किया जाता है। एनिमल का सिर इस साइड पे होता है, ये रैट होल्डर है जिसके अंदर एनिमल का बॉडी होता है और एनिमल का जो टेल है वो यहाँ पे रखा जाता है और ये जो वायर है उसको टेम्परेचर के थ्रू बढ़ाया जाता है। सो, जब भी टेम्परेचर बढ़ता है, जब भी एनिमल को जिस पॉइंट पे पेन होता है तब तब वो टेल फ्लिक करेगा, टेल फ्लिक हो जाएगी और टाइम रिकॉर्ड हो जाएगा और उस टाइम को हम लोग बोलेंगे रिएक्शन टाइम और उसे हम लोग नोट कर लेंगे। तो इसे बोलते हैं टेल फ्लिक मेथड। तो हमने देखा कि थर्मल इंड्यूस करने से पेन इंड्यूस करने के लिए एक टेल फ्लिक मेथड होता है, दूसरा मेथड होता है ऐसा हॉट प्लेट मेथड होता है और जो तीसरा होता है रेडिएंट हीट के थ्रू हम लोग पेन इंड्यूस कर सकते हैं। फिर होते हैं इलेक्ट्रिकल मेथड। इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी के थ्रू भी पेन इंड्यूस किया जाता है। जैसी ओल्डर मेथडोलॉजी है जिसमें जैसे केज है, यहाँ पे माइस का केज है या फिर रैट का केज है, उसके अंदर शॉक दिए जाते हैं थोड़े और जो शॉक के थ्रू एनिमल लिक करने लगते हैं और जिसे पता चलता है कि उसको पेन महसूस होता है, जो जितने टाइम के बाद ऐसा होता है उसको रिकॉर्ड किया जाता है। गिनी पिग जैसे एनिमल्स में इलेक्ट्रोडेंटल स्टिमुलेशन, उनके टीथ के ऊपर इलेक्ट्रो लगा के उनका स्टिमुलेशन किया जाता है और जिस टाइम के ऊपर उन्हें पेन महसूस होते हैं उसे रिएक्शन टाइम बोलते हैं, उसे रिकॉर्ड किया जाता है। सो इलेक्ट्रिक शॉक अप्लाई करने वाला भी एक दूसरा मेथड है, लेकिन कम यूज़ होता है, थोड़े क्रूड मेथड है, पहले ज़्यादा यूज़ होते थे। तीसरे मेथड है mechanical method. Mechanically pressure induce करके पेन किया जाता है। तो यहाँ पे जो एनिमल है, रैट है, उसके टेल के ऊपर एक कफ अप्लाई किया गया है और उसका प्रेशर बढ़ाया गया है और जिस प्रेशर पॉइंट के ऊपर एनिमल स्क्विक करता है, ऐसी आवाज़ करता है, तो उसे मान लिया जाता है कि उसको पेन इंड्यूस हुआ है और उसे रिकॉर्ड किया जाता है। तो ऐसे प्लंजर के थ्रू या क्लफ कफ के थ्रू प्रेशर बढ़ा के पेन इंड्यूस किया जाता है।
फिर होता है टेल क्लिप मेथड। एक बुलडॉग क्लैंप रैट के टेल के ऊपर लगाया जाता है और जब भी एनिमल टर्न अराउंड करता है वो क्लैंप रिमूव करने के लिए तो उसे एंड पॉइंट माना जाता है, क्योंकि उस टाइम के ऊपर एनिमल अनकंफर्टेबल हो जाता है, उसे पेन लग पेन होने लगता है और जिससे हम लोग टाइम को रिकॉर्ड करते हैं। लास्टली जो मेथोडोलॉजी है वो है केमिकल मेथोडोलॉजी। केमिकल के थ्रू एनिमल के अंदर पेन इंड्यूस किया जाता है। वो केमिकल होता है फिनाइल क्विनोलिन या फिर एसिटिक एसिड, वो इंट्रापेरिटोनियली देते हैं और जिससे कैसे पेन इंड्यूस होता है, यहाँ पे रिथमिक मूवमेंट होता है। देख सकते हैं कि एब्डोमिनल कंट्रैक्शन शुरू हो जाते हैं और दैट इंडिकेट्स कि एनिमल को पेन होने लगता है। तो typical contraction of abdominal muscle होता है जिसे रिदिंग मूवमेंट्स भी कहते हैं और ये जो रिदिंग मूवमेंट है वो पेन इंड्यूस करती है। तो इस प्रकार से केमिकल मेथड है, ये हो गया टेल क्लिक मेथड प्रेशर से, ये हो गया ग्रॉस प्रेशर कफ से, ये इलेक्ट्रिक मेथड से और ये कुछ टेल फ्लिक वायर के थ्रू, हॉट प्लेट के थ्रू या फिर थर्मल मेथडोलॉजी के थ्रू अलग अलग वे से हम लोग एनिमल के अंदर पेन इंड्यूस कर सकते हैं। दूसरा भी क्वेश्चन कई बार पूछते हैं कि ह्यूमंस के अंदर क्लिनिकली पेन कैसे इंड्यूस किया जाता है, तो उसकी भी कुछ मेथडोलॉजी है, वाइवा के लिए इंपॉर्टेंट है। जैसे स्पिग्मोमैनोमीटर का कफ अप्लाई करके उसका प्रेशर बहुत बढ़ाते हैं हम लोग, 250 एम एम एच डी तक ले जाते हैं तो रिदमिक मूवमेंट ऑफ हैंड होती है और इससे भी पेन इंड्यूस होता है। पिन प्रिक मेथड, पिन को प्रिक करने से पेन होता है, जिस पॉइंट पे होता है उससे भी हम लोग पेन इंड्यूस कर सकते हैं। हीट के थ्रू, गर्म या फिर कोल्ड के थ्रू, कोल्ड जेल बैग के थ्रू भी पेन इंड्यूस कर सकते हैं, या फिर कुछ केमिकल के इंट्राडर्मल इंजेक्शंस जैसे कैप्सिसिन का देख के भी हम लोग पेन इंड्यूस कर सकते हैं। तो ये कुछ वाइवा के लिए इंपॉर्टेंट है, ज़्यादा डीप में जाने की ज़रूरत नहीं है। अब हम लोग एक्सपेरिमेंट के पर आएंगे कि किस प्रकार से एक्सपेरिमेंट किया जाता है। एक एक्सपेरिमेंट से हम लोग समझेंगे, बहुत ही सिंपल है। यहाँ पे हम लोग निक्रोम वायर का टेल फ्लिक का एक्सपेरिमेंट लेंगे। ये इंस्ट्रूमेंट है, निक्रोम वायर है, इसके ऊपर टेल एनिमल का रख के फिर टेल फ्लिक चेक करेंगे। तो हमारा एम ये है कि हमें मॉर्फिन का analgesic activity चेक करना है with the rat tail flick method, rat का यूज़ किया गया है। तो हमें दो ग्रुप लेने होंगे, पहला ग्रुप लेना होगा कंट्रोल ग्रुप, दूसरा ग्रुप लेना होगा टेस्ट ग्रुप। हर एक ग्रुप में अलग अलग नंबर ऑफ एनिमल्स रहेंगे, I mean same number of animals, तीन तीन एनिमल्स हर एक ग्रुप में रहेंगे। मान लीजिए कि 200 ग्राम ईच। अभी हमें क्या करना है कि कंट्रोल ग्रुप है उसके अंदर नॉर्मल सलाइन का इंट्रापेरिटोनियल इंजेक्शन देना है और टेस्ट ग्रुप में जो भी हमारी टेस्ट ड्रग है जिसके ऊपर जो हम चेक कर रहे हैं, यहाँ पे है मॉर्फिन, तो उसका टेन एम जी पर के जी का इंजेक्शन देंगे इंट्रापेरिटोनियली एक घंटे पहले। उसके बाद हर एक एनिमल को हम लोग ये प्रोसेस के थ्रू ले जाएंगे, टेम्परेचर बढ़ाएंगे वो वायर के थ्रू, और जो टाइम के ऊपर उसका टेल फ्लिक होगा वहाँ का टाइम हम लोग नोट करेंगे। तो फिफ्टी फाइव डिग्री टेम्परेचर के ऊपर निक्रोम वायर हम लोग गर्म करेंगे और जब भी फ्लिकिंग ऑफ टेल होगा तो हम लोग टाइम रिकॉर्ड करेंगे, जिसे रिएक्शन टाइम भी कहते हैं। तो इस प्रकार से हर एक ग्रुप के अंदर हम लोग रिपीट करेंगे और रिपीट करने के बाद कुछ ऐसा हमें रिजल्ट मिलेगा कि जो कंट्रोल रैट्स हैं या फिर नॉर्मल सलाइन जिसमें इंट्रापेरिटोनियल दिया गया है, वो 10 सेकंड पे टेल फ्लिक करते हैं अगर हम लोग एवरेज टाइम देखें तो। और जो मॉर्फिन वाले ड्रग रैट्स हैं वो एवरेज हम लोग मीन निकाले तो 15 सेकंड के ऊपर टेल को फ्लिक करते हैं। तो इससे ऊपर से हमें पता चल गया कि जो mean time test rat morphine वाले हैं उसका टाइम बढ़ता है, उनका पेन थ्रेशोल्ड टाइम बढ़ता है। तो 50 परसेंट यहाँ पे अगर हम लोग कैलकुलेट करें तो 50 परसेंट टाइम बढ़ जाता है, 10 से 15 हो गया है, दैट मीन्स कि 50 percent pain threshold time increase हो गया है, पेन सहन करने का समय है, क्षमता है, वो बढ़ गई है। तो दैट क्लियरली सिग्निफाइज कि जो टेस्ट ड्रग हमने यूज़ की है उसमें analgesic activity है, अच्छी analgesic activity है। तो इस प्रकार से ये सिंपल practical किया जाता है, ये इन वीवो practical है, इसमें एनिमल को सेक्रीफाइस नहीं किया जाता है और इस प्रकार से उसकी पेन किलिंग एक्टिविटी किसी भी ड्रग का हम लोग चेक कर सकते हैं। तो होपफुली आपको पता चल गया होगा ये practical के बारे में, बहुत ही सिंपल practical है, कुछ ज़्यादा डिफ़िकल्टी नहीं है। और हमारे यहाँ पे एक्सपेरिमेंटल pharmacology के सभी प्रैक्टिकल्स ख़त्म हो गए हैं। अगर आपने हमारे दूसरे प्रैक्टिकल्स नहीं देखे तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट थ्रू देख सकते हैं। Thank you.